प्यारे बच्चों नमस्कार। मैं लूनेश कुमार वर्मा, शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय छछानपैरी, जिला रायपुर से आपके बीच उपस्थित हुआ हूँ कक्षा सातवीं विषय हिंदी के लेकर। प्यारे बच्चों, आज हम अध्ययन करने जा रहे हैं पाठ बारह और इसका शीर्षक है प्रेरणा स्रोत मेरी माँ। प्यारे बच्चों, आप सभी जानते हो हमारे जीवन में माँ का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। माँ को जीवन का पहला पाठशाला कहा गया है, क्योंकि माँ से ही हमें महत्वपूर्ण शिक्षाएं प्राप्त होती हैं जो जीवन पर्यंत काम आने वाली होती हैं। वास्तव में हम सबके जीवन में माँ की प्रेरणा का बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। आज हम जिस पाठ को पढ़ने जा रहे हैं उस पाठ का शीर्षक आप देख रहे हैं, प्रेरणा स्रोत मेरी माँ। अर्थात माँ जो है कैसी है, वो प्रेरणा स्रोत है, प्रेरणा देने वाली हैं। माँ से हमें प्रेरणाएं प्राप्त होती हैं। माँ है तब भी प्रेरणा प्राप्त होती है और माँ के नहीं रहने पर भी माँ की प्रेरणा हमें प्राप्त होते रहती हैं। इसलिए हमें माँ को कभी भूलना नहीं चाहिए और भूल भी नहीं सकते हैं। माता के विषय में कहा गया है, जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी। अर्थात माता को, जननी को स्वर्ग से भी बढ़कर कहा गया है। माता अपने जीवन में विविध कष्टों को झेलते हुए अपने संतान की सुरक्षा के लिए जी जान लगा देती हैं। संतानों की खुशियों के लिए पता नहीं वे क्या-क्या कुर्बानियाँ देती हैं, क्या-क्या बलिदान करती हैं। यदि बात कहें बच्चे की सुरक्षा के लिए, बच्चे की खुशी के लिए वो अपनी खुशियों तक को न्योछावर कर देती हैं। यदि किसी बच्चे को कोई वस्तु विशेष पसंद है खाने में, तो वो अपने हिस्से का उस बच्चे के लिए खुशी-खुशी देने के लिए तत्पर हो जाती है। प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं हमारे देश के मिसाइल मैन के विषय में। किसको कहते हैं मिसाइल मैन? हाँ, बहुत सुंदर, एपीजे अब्दुल कलाम जी को। ये प्रक्षेपास्त्र के जनक के नाम से भी जाने जाते हैं। प्यारे बच्चों, आज के युग में ऐसे लोग कम ही हैं जिन्होंने अपने काम और व्यवहार से करोड़ों लोगों को प्रभावित किया हो। मिसाइल मैन के नाम से चर्चित चमत्कारिक प्रतिभा के धनी डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम उन चुनिंदा हस्तियों में से एक हैं इनका व्यक्तित्व इतना सरल और सहज रहा है कि हर कोई उन्हें देखकर हैरान हो जाता, अर्थात जो भी इनसे मिलता उनसे प्रभावित हुए बिना नहीं रहता। प्यारे बच्चों, अभी यह जो अंश हमने देखा इसमें कठिन शब्द आया है चर्चित। इसका तात्पर्य होता है प्रसिद्ध, अर्थात जिसकी चर्चा हुई हो या जिसकी चर्चा की जाती हो। ऐसे ही चुनिंदा, चुनिंदा का तात्पर्य होता है चयनित। एपीजे अब्दुल कलाम ने अपने काम के सिवाय कभी भी अपने पद को अहम नहीं समझा, अर्थात जिस भी पद में रहे, चाहे वो वैज्ञानिक के रूप में कार्य कर रहे थे तब भी या देश के राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर रहे थे तब भी, वे पद पर उन्होंने अहंकार कभी नहीं किया और अपने आप को एक सामान्य व्यक्ति ही समझा और अपनी सीधी साधी बातों और जीवन मूल्यों के कारण डॉक्टर कलाम ने दुनिया भर में चर्चित लोगों में एक अलग पहचान बनाई। इसलिए वे आज पीपल्स प्रेसिडेंट के नाम से भी जाने जाते हैं। प्यारे बच्चों, यहाँ एक शब्द आया सिवाय। सिवाय का तात्पर्य होता है अलावा या अतिरिक्त। डॉक्टर कलाम देश के ऐसे तीसरे राष्ट्रपति हैं जिन्हें राष्ट्रपति बनने से पूर्व देश के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया। क्या आप बता सकते हैं कि डॉक्टर कलाम से पहले भारत के किन राष्ट्रपतियों को भारत रत्न से सम्मानित किया गया है? हाँ, बिल्कुल सही, सर्वपल्ली राधाकृष्णन और डॉक्टर जाकिर हुसैन, ये हमारे देश के ऐसे राष्ट्रपति रहे हैं जिन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। यह जो भारत रत्न है, भारत में किसी भी व्यक्ति को दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। तो यह सर्वोच्च पुरस्कार डॉक्टर कलाम को प्राप्त हुआ है, भारत रत्न, जैसा आप चित्र में देख रहे हैं, ये इन महान हस्तियों को प्राप्त हुआ है। ऐसे महान व्यक्तित्व की प्रेरणा स्रोत डॉक्टर कलाम की मां आसियम्मा थी। देखिए, इनकी माता का नाम क्या था? आसियम्मा, जिन्होंने अभाव से भरे दिनों में एक संयुक्त परिवार के सदस्य के रूप में उन्हें मां का अधिक लाड़, प्यार, स्नेह और प्रोत्साहन दिया। उन दिनों जब घर में बिजली नहीं हुआ करती थी। आज जब हम देखते हैं तो चहुं ओर बिजली हमको देखने को मिलती है। हम अभाव क्या है ये हम नहीं जानते हैं, इससे परिचित नहीं होते हैं। लेकिन जब कलाम बच्चे थे, आपके जैसे थे, उस समय स्थितियां अलग थी। उस समय घरों में लालटेन जला करता था और उस लालटेन की रोशनी से पढ़ना होता था रात्रि के समय, और उसमें एक निश्चित समय हुआ करता था। इससे अधिक समय तक लालटेन को जलाना ये परिवार की आर्थिक स्थिति के अनुरूप नहीं था।
तो ऐसे में माता का संबल इन्हें प्राप्त हुआ, माता ने इन्हें प्रोत्साहित किया। घर में लालटेन की रोशनी सिर्फ सात से नौ बजे तक, अर्थात केवल दो घंटा ही मिलती थी पढ़ने के लिए। चूंकि डॉक्टर कलाम की लगन थी पढ़ाई के प्रति, देखिए वे किसी भी कार्य को करते हैं तो लगन से करते हैं और यह लक्षण जो है उनमें बचपन से दिखाई देता था। माँ ने देखा जब कलाम जो है पढ़ते हैं उस समय ये बहुत ध्यान से और लगन से पढ़ रहा है, इन्हें लगता है कि नौ बजे के बाद और भी समय चाहिए पढ़ने के लिए। तब माँ ने उन्हें रात के ग्यारह बजे तक पढ़ाई के लिए लैंप का उपयोग करने के लिए देती थी। ये माँ का अतिरिक्त स्नेह ही था डॉक्टर कलाम के प्रति, क्योंकि उन्हें डॉक्टर कलाम की प्रतिभा पर पूरा पूरा भरोसा था और डॉक्टर कलाम भी माँ की इन अपेक्षाओं पर खरे उतरते थे। एक और घटना डॉक्टर कलाम को जीवन भर याद रही। डॉक्टर कलाम की लगन और मेहनत के कारण उनकी माँ खाने पीने में विशेष ध्यान रखती थी। जैसे आपकी माँ आपके खाने पीने में विशेष ध्यान रखती है ना, माता को अपनी संतानों की विभिन्न रुचियों के प्रति पूरा पूरा ज्ञान होता है और माँ सभी बच्चों के रुचियों को ध्यान में रखकर जब उनकी रुचि के अनुसार कोई भोजन बनता है या कोई व्यंजन बनता है तो जिस बच्चे को जो भोजन ज़्यादा अच्छा लगता है उनके लिए अधिक मात्रा में निकालती। तो ये माताओं का स्वभाव होता है, अर्थात बाल बच्चों की खुशी के लिए वे अपना सर्वस्व अर्पण करने के लिए सदैव तत्पर रहती हैं। तो डॉक्टर कलाम की लगन और मेहनत के कारण उनकी माँ खाने पीने में विशेष ध्यान रखती थी। दक्षिण भारत में चावल का उपयोग अधिक किया जाता है। डॉक्टर कलाम को रोटी अधिक पसंद थी। देखिए वहाँ के लोग चावल खाते हैं लेकिन डॉक्टर कलाम को रोटी खाना पसंद था। अब उनको रोटी खाना पसंद है तब उनकी माँ क्या करती, उनकी माँ अपने हिस्से की रोटी भी डॉक्टर कलाम को दे देती थी ताकि कलाम जो है खुश रहे, प्रसन्न रहे और अच्छे मन से पढ़ाई करे। इसलिए जब एक दिन यह बात उन्हें अपने बड़े भाई से पता चली, देखिए माँ जो है अतिरिक्त रोटी जो है अपने हिस्से की रोटी जो है डॉक्टर कलाम को दे दिया करते थे, लेकिन कलाम जो है इस बात से अनभिज्ञ थे, वो जानते नहीं थे। जब एक दिन यह बात उन्हें अपने बड़े भाई से पता चली तो वे भावुक हो गए और अपनी माँ से जाकर लिपट गए, क्योंकि माँ ने उनके लिए रोटी का जो त्याग किया था इसे वो परिचित नहीं थे। लेकिन जब भाई ने बताया कि माँ जो है अपने हिस्से की रोटी भी तुम्हारे लिए दे दिया करती हैं, तब कलाम जो है भावुक हो गए और माँ से जाकर लिपट गए।
डॉक्टर कलाम अपने जीवन को बहुत ही अनुशासन से जीना पसंद करते थे। वे शाकाहार और ब्रह्मचर्य का पालन करने वालों में से थे। यह सब मां के विश्वास और प्रोत्साहन का ही परिणाम था। प्रोत्साहन का तात्पर्य होता है बढ़ावा देना। कहा जाता है कि वे अर्थात डॉक्टर कलाम कुरान और भगवत गीता दोनों का ही अध्ययन करते थे और उनकी गूढ़ बातों को अमल भी करते थे। उनके संदेश व छात्रों से बातचीत में हमेशा मां की प्रेरणा का उल्लेख मिलता है। जब डॉक्टर कलाम आगे की पढ़ाई करने घर से बाहर गए, शिक्षा के पश्चात उच्च शिक्षा होती है, तो इस तरह से उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए जब वे घर से बाहर गए तब माँ आसियम्मा ने यह बात सुनी तो दुखी हो गए और रो पड़ी। क्यों? क्योंकि वो उनकी आंखों का तारा था, अर्थात माँ जो है उनसे बहुत अधिक प्रेम करती थी और माँ जिससे बहुत अधिक प्रेम करती है वो संतान यदि कहीं दूर जाए तो निश्चित रूप से माँ जो है दुखी होती है। ऐसे ही कलाम की माँ आसियम्मा जो है दुखी हुई और रो पड़ी। तब कलाम ने माँ से कहा, माँ मैं तुमसे दूर कहाँ जा रहा हूँ? मैं अपनी माँ के बिना भला रह सकता हूँ? नहीं, अर्थात तुम मेरी यादों में सदैव समाई रहोगी, ऐसा कलाम ने अपनी माता से कहा। फिर माँ मुस्कुराती हुई, कुछ हिदायतें देती हुई कलाम के साथ चली। हिदायत मतलब होता है शिक्षा। कलाम के मन में माँ की ममता थी, यादें थी। माँ की हिदायतें, झिड़कियाँ और शरारत करने पर दी गई शक्तियाँ थी, अर्थात इन चीज़ों को वो कभी नहीं भूलते थे। माँ ने जो शिक्षा दी थी कि बाहर जा रहे हो, बाहर जाकर क्या करना है, क्या नहीं करना है, पढ़ाई में मन लगाना है, ये जो शिक्षाएं माँ ने दी थी वो शिक्षाएं जो है वो याद रहीं। और माँ ने छोटी-छोटी बातों पर कभी झिड़का था, डांटते हैं ना माता-पिता हम आपको, हाँ बिल्कुल ऐसे ही जैसे आपके माता-पिता आपको डांटते हैं वैसे ही माँ ने भी कलाम को कभी डांटा था। तो उनकी जो डांट थी वो उन्हें याद रही। और जैसे बच्चों का स्वभाव होता है शरारती होना, तो डॉक्टर कलाम भी बचपन में शरारती थे और शरारत करने पर माता-पिता हमको क्या करते हैं, या बड़े जो है घर के जो बड़े हैं वो क्या करते हैं, हमें डांटते हैं। तो वैसे ही कलाम को भी शरारत करने पर डांट पड़ी थी। तो ये जो डांट जो पड़ती है वास्तव में हमारे अपने भले के लिए होती है, हमें इसका बुरा नहीं मानना चाहिए। आपके माता-पिता भी आपको यदि डांटते हैं किसी बात के लिए तो हो सकता है थोड़ी देर के लिए आपको बुरा लगता हो, लेकिन उसमें आपका हित ही छुपा होता है, क्योंकि संसार के कोई भी माता-पिता अपने बच्चे का अहित नहीं चाहते हैं। तो ऐसे ही आपके माता-पिता भी आपका हित चाहते हैं, आपका कल्याण चाहते हैं, आपका भला हो, ये उनके मन में समाया होता है। इसलिए वे कभी आपको डांटते या फटकारते हैं। कलाम का मन माँ की ममता से सरोबोर था। अर्थात जब कलाम जो है अपने गांव से उच्च शिक्षा के लिए बाहर गए, तब भी वहाँ उनके मन में केवल केवल माँ की यादें थी। वो निरंतर माँ को याद करते रहते थे। जब कलाम माँ से दूर हुए तो उन्हें माँ की कमी बहुत खलती थी। जैसे माँ के नहीं रहने पर माँ की कमी खलती है ना, वैसे ही अर्थात माँ की कमी महसूस होती है, तो वैसे ही वे माँ की कमी महसूस करते थे। क्यों करते हैं? क्योंकि माँ के हाथ का बना हुआ भोजन का जो स्वाद होता है वो अब दूसरी जगह उन्हें कहाँ से मिले? क्योंकि माँ जब भोजन बनाती है, माँ के हाथों से बनी हुई भोजन में प्रेम होता है, इसलिए उस भोजन में जो मिठास होता है, जो स्वाद होता है, वो किसी और भोजन में नहीं मिल सकता। तो नन्हे कलाम ने माँ के प्रति अपने भावों को व्यक्त करने के लिए एक कविता लिखी। देखिए, जब हम किसी को याद करते हैं, हृदय से याद करते हैं, तब निश्चित रूप से हमारे हृदय में उनके प्रति कुछ भावनाएं प्रकट होती हैं। तो ऐसे ही कलाम के हृदय में कुछ भावनाएं प्रकट हुई थीं और उन भावनाओं को कलाम ने लेखनीबद्ध किया एक कविता के रूप में, और उस कविता का शीर्षक रखा है माँ। कविता में वे कहते हैं, समुंदर की लहरें सुनहरी रेत, श्रद्धा न तीर्थ यात्री, रामेश्वरम द्वीप की वह छोटी पूरी दुनिया, सब में तू निहित है, सब में तू समाहित। तेरी बाहों में पला मैं, मेरी कायनात रही तू, जब छिड़ा विश्व युद्ध छोटा सा मैं, जीवन बना था चुनौती, जिंदगी अमानत, मीलों चलते थे हम, पहुंचते किरणों से पहले। तो ये कविता डॉक्टर कलाम ने माँ की याद में लिखा। और आप सभी जानते हैं डॉक्टर कलाम के विषय में, कलाम का जन्म हुआ था रामेश्वरम, दक्षिण भारत में, और यह समुद्र किनारे का है। तो ये समुद्र किनारे जो है प्रातःकाल समुद्र की लहरों का वे नित्य दर्शन किया करते थे, वहाँ की सुनहरी रेत पे माँ के साथ चलते थे। तो उन माँ को याद करते हुए कलाम ने ये कविता लिखा था। हाँ, जिस समय द्वितीय विश्व युद्ध छिड़ा था उस समय को याद करते हुए कलाम कहते हैं, छोटा था मैं, बिल्कुल छोटा सा था और उस समय उस विश्व युद्ध के कारण सबके जीवन पर चुनौती छाई हुई थी, संकट छाया हुआ था, जिंदगी अमानत बन गई थी, अर्थात जीवन बचेगा नहीं बचेगा कहा नहीं जा सकता था। ऐसे वातावरण में माँ का संबल प्राप्त होता था और माँ के साथ कलाम जो है समुद्र के किनारे किनारे मीलों चला करते थे। और जैसे कुछ लोगों को हम देखते हैं सुबह सुबह उठते हैं और टहलने के लिए या सैर करने के लिए जाते हैं, वैसे ही कलाम जो है माँ के साथ समुद्र किनारे सैर के लिए जाया करते थे। और वहाँ सैर के लिए जब वो जाते थे तब जब दूर निकल जाते थे, मीलों दूर निकल जाते थे, तब सूर्य की पहली किरण निकलती थी, अर्थात किरणों से पहले कलाम जो है वहाँ समुद्र किनारे पहुँच जाया करते थे। तो इस तरह से इस कविता में कलाम ने माँ को याद किया और यह कविता उन्होंने तब लिखी जब उनकी माँ इस दुनिया में नहीं रही, और यह सब जाहिर करती है कि वे डॉक्टर कलाम के महान कामों के पीछे एक प्रेरणा स्रोत रही। माँ ने कलाम के बचपन को कुछ इस तरह संवारा कि बाल मन के सभी सहज भाव डॉक्टर कलाम की प्रौढ़ अवस्था में भी छलकते रहे। अर्थात माँ की जो स्मृतियाँ हैं वे न केवल बचपन में अपितु प्रौढ़ावस्था में भी, अर्थात वे जब राष्ट्रपति बन गए थे तब भी वे माँ को ही निरंतर याद करते रहे, क्योंकि माँ की स्मृतियाँ जो है जीवन में किसी भी व्यक्ति के जीवन से कभी दूर नहीं हो सकता। ऐसे ही माँ को कलाम जो है जीवन पर्यंत याद करते रहे। एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए, जैसे हम डॉक्टर कलाम के विषय में जानते हैं, जब वे राष्ट्रपति थे तब भी और जब वे राष्ट्रपति पद से सेवानिवृत्त हुए तब भी उन्होंने छात्रों से बहुत अधिक संवाद किया है। ऐसे ही एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए doctor A P J Abdul Kalam ने जीवन के सबसे बड़े अफसोस का जिक्र किया था। उन्हें अफसोस था, यह दुख था क्या कि उन्होंने कहा कि मैं अपने माता-पिता को जीवित रहते हुए 24 घंटे बिजली उपलब्ध नहीं करा सका। देखिए, जब ये बच्चे थे, बचपन में थे, हमने देखा भी कि उन्हें केवल 2 घंटे बिजली उस समय मिल, रोशनी, लालटेन की रोशनी मिलती थी, बिजली नहीं मिलती थी, बिजली की रोशनी नहीं मिलती थी। तो यह बात जो है उनके मनोमस्तिष्क में बैठा हुआ था कि मैं अपने जीते जी अपने माता-पिता को 24 घंटे बिजली उपलब्ध नहीं करा पाया। वास्तव में ये हम सबका मूल अधिकार है, मूलभूत सुविधाएं हैं। जब हम बात करते हैं स्वतंत्र भारत की, तो इसमें भारत के सभी लोगों को सभी तरह की सुविधाएं प्राप्त करने का समुचित अधिकार है और सबको इस तरह की सुविधाएं मिलनी चाहिए। तो चूंकि डॉक्टर कलाम के माता-पिता को ये सुविधा नहीं मिल पाई थी, तो इसलिए उन्हें इस बात का अफसोस रहा, अर्थात दुख मनाते रहे।
वे कहते हैं, मेरे पिता 103 साल और माता चौरानवे साल तक जीवित रहे। अर्थात उस समय के जो लोग हुआ करते थे वे भले अभावों में उनका जीवन व्यतीत होता था, लेकिन वे हष्ट पुष्ट और स्वस्थ हुआ करते थे। अभावों में उनका जीवन निखरता था। तो इस तरह से उस समय के लोग जो है दीर्घायु हुआ करते थे। तो ऐसे ही डॉक्टर कलाम के माता-पिता भी दीर्घायु थे। भारतीय छात्रों को अपना संदेश देते हुए डॉक्टर कलाम ने कहा था, छात्रों के सपने के बारे में बात किया था। जैसे आप सब भी सपने देखते होंगे, देखते हैं ना? हाँ, बिल्कुल सही। तो ऐसे ही सपनों के विषय में डॉक्टर कलाम जो है आप जैसे छात्रों से बात करते हुए कहते हैं, क्या कहते हैं? सपने वो नहीं होते जो रात को सोते समय नींद में आए। सपने रात में जब सोते हैं तब आता है ना? हाँ, लेकिन डॉक्टर कलाम क्या कहते हैं? डॉक्टर कलाम कहते हैं सपने वो नहीं होते जो रात को सोते समय नींद में आए, सपने वे होते हैं जो रात में सोने नहीं देते। अर्थात देखिए, आप कौन से सपने की बात सोच रहे थे और डॉक्टर कलाम जो है कौन से सपने की बात कर रहे हैं। डॉक्टर कलाम बात करते हैं आपके सपने, अर्थात आप क्या बनना चाहते हैं और आप जो बनाना चाहते हैं उसके लिए क्या करना पड़ेगा। केवल सपने देखने, केवल सोचने मात्र से होगा क्या? नहीं। वो सपना जो है, वो बनने की इच्छा जो है, यह इच्छा आपके मन में इतनी बलवती होनी चाहिए कि उसको प्राप्त करने के लिए, उसको पूरा करने के लिए आपको नींद नहीं आना चाहिए। आप जब जाग रहे हैं तब वो सपना दिखना चाहिए और उस सपने को पूरा करने के लिए आपको एक लक्ष्य बनाना होगा और उस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए आपको जुट जाना होगा, भिड़ जाना होगा, तब कहीं जाकर आपका वो सपना पूरा होगा, आपकी उम्मीदें पूरा होंगी। तो सपने ऐसे होने चाहिए जो रात में जब सोते हैं तब दिखाई ना दें। वो सपने जो दिखाई देते हैं वो अलग तरह के, लेकिन डॉक्टर कलाम बात करते हैं हमारे कुछ बनने के जो सपने हैं उनकी ओर, हमारे जो भविष्य जिस पर निर्भर है उस सपने की बात करते हैं। तो भविष्य कैसे बनेगा? केवल सोचने से नहीं, आप जो बनना चाहते हैं, देखिए आप सभी कुछ ना कुछ बनना चाहते हैं ना, क्या बनना चाहते हैं? हाँ बिल्कुल सही। देखिए आप में से बहुत से लोग हैं जो शिक्षक बनना चाहते हैं, कोई डॉक्टर बनना चाहता है, कोई पुलिस बनना चाहता है, कोई नेता बनना चाहता है, कोई सिपाही बनना चाहता है। ये सभी संभव होगा। कैसे संभव होगा? जब आप जो बनना चाहते हैं उसके लिए अभी से ठान लें अपने मन में कि हाँ मुझको यह बनना है, आप निश्चित रूप से बन जाएंगे। और इसके लिए आपको जुटना होगा। और कहेंगे आप आराम से सोते रहेंगे और कहेंगे कि मैं बन जाऊं, ऐसा नहीं होगा। ये जो आपके सपने हैं, ये सपने आपको सोने नहीं देने चाहिए। अर्थात जीते जागते केवल और केवल आपको अपना लक्ष्य दिखना चाहिए, तब ये आप अपने सपने को पूरा कर पाएंगे। ये डॉक्टर कलाम के कथन का आशय है। डॉक्टर कलाम कहते हैं, इंतजार करने वालों को सिर्फ उतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं। देखिए डॉक्टर कलाम क्या कह रहे हैं, यदि आप इंतजार करते रहेंगे, आप प्रतीक्षा करते रहेंगे कि यह तो मेरे भाग्य में है, मुझको प्राप्त होगा, ऐसा यदि आप चाहते हैं, यदि ऐसा आप सोचते हैं, तब आपको केवल उतना ही प्राप्त होगा जितना कोशिश करने वाले लोग छोड़ देते हैं। क्योंकि कोशिश करने वाले लोग जो होते हैं वे उनके भाग्य में जो नहीं होता उसको भी प्राप्त कर लेते हैं। तो जो कोशिश करने वाले जिन चीज़ों को छोड़ देते हैं, जिन चीज़ों को त्याग देते हैं, उन चीज़ों को ही जो भाग्यवादी लोग हैं वे प्राप्त करते हैं। तो आपको भाग्यवादी नहीं बनना है, आपको बनना है क्या? कर्मवादी। प्रस्तुत लेख doctor A P J Abdul Kalam द्वारा लिखित पुस्तक विंग्स ऑफ फायर के हिंदी रूपांतरण से संकलित किया गया है। तो इस तरह से इस पाठ में हम देखते हैं माँ जो है वो डॉक्टर कलाम के प्रेरणा के रूप में रही हैं। जीवन पर्यंत उनसे कलाम जो है प्रेरणा प्राप्त करते रहे हैं। आप भी प्रेरणा प्राप्त करते हैं। प्रेरणा प्राप्त करने के लिए आवश्यक नहीं आप माँ से प्रेरणा प्राप्त करें। हम विभिन्न महापुरुषों से प्रेरणा प्राप्त करते हैं, अपने माता से, पिता से, भाई से, या हमारे आसपास के वातावरण में जो अच्छे कार्य करने वाले लोग हैं, इन लोगों से भी हम प्रेरणा पाते हैं। तो ऐसे ही प्रेरणा प्राप्त किया था डॉक्टर कलाम ने अपनी माता से। तो प्यारे बच्चों, आप किन से प्रेरणा प्राप्त करते हैं इसके विषय में आप सोचेंगे और उनके विषय में लिखने का प्रयास करेंगे। आइए, अभी हमने यह जो पाठ पढ़ा, प्रेरणा के स्रोत मेरी माँ, इस पाठ के आधार पर कुछ गृह कार्य के प्रश्न मैं आपको देना चाहूँगा। प्रश्न नोट करेंगे। पहला प्रश्न है, डॉक्टर कलाम को किन किन नामों से जाना जाता है? दूसरा प्रश्न है, डॉक्टर कलाम को सर्वाधिक प्रेरणा किससे मिली? तीसरा प्रश्न लिखेंगे, बालक कलाम को पढ़ने के लिए माँ कैसे प्रोत्साहित करती थी? चौथा प्रश्न है, पढ़ाई के लिए घर से जाते हुए कलाम को माँ ने क्या समझाया? पांचवा प्रश्न है, भारतीय छात्रों को डॉक्टर कलाम ने क्या संदेश दिया? प्यारे बच्चों, अभी हमने यह जो पाठ पढ़ा, निश्चित रूप से आप सब भी इस पाठ से प्रेरित हुए होंगे और आपके प्रेरणा स्रोत कौन-कौन हैं इसके विषय में आपने महसूस किया होगा, जाना होगा। और साथ ही आपके सपने क्या हैं, आप क्या बनाना चाहते हैं, ये भी आप तय करें और उस सपने को पूरा करने के लिए जुट जाएं, तब हमारा यह पाठ पढ़ना सार्थक होगा। चलिए आज के लिए इतना ही। नमस्कार।